बड़ी खबर लोकसवाज चुनाओ के दोरान भारती जन्ता पार्टी को एक और बड़ा जटका लग सकता है जहां एक तरफ इस लोकसवाज चुनाओ में सभी पार्टियां ज़्यादा ज़्यादा जीते जीतने को लेकर अपने चुनाओ पचार पसार में पूरे दम खम से लगे गुए हैं वह इसी दोरान भारती जन्ता पार्टी को गोवा में बड़ा जटका लग सकता है दरसल आपको बढ़ा दे गोवा सरकार में समर्थन दे रही पार्टी MGP ने कहा है कि और जल्द गोवा में बारती जन्ता पार्टी सरकार से अपना समर्थन वापस ले लेगी आपको बताते कि पिछले महीने गोवा में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनाने में महाराष्टवादी गुमान पार्टी ने अपना समर्थन भी आदा अब पार्टी उस समर्थन को वापिस लेने की बात पर रहा है आपको बताते कि एमजीपी ने लोगसभा चुनाओ और माफुसा बिधान सभा उप चुनाओ के लिए कांगरिस को अपरणा समर्थन दिया है आपको बताते कि लोगसभा के चुनाओ के साथ साथ गोवा में बिधान सभा का उप चुनाओ 23 अपरेल को होना है इसी को लेकर कांग्रेस्ट पार्टी और M.G.P. ने सिरोड़ा उप चुनाओ के लिए अपने प्रत्यासी भी मैदान में उता रहे हैं आपको बता दे कि बार्ती चैन्ता पार्टी से समर्थन वापिस लेने को लेकर M.G.P. के अध्यक जिपक धहुलिकर ने बताया कि हमने प्रमोच सावन सरकार से समर्थन वापिस लेने का नेड़ा लिया है उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी जल्धी गोवा के राजपाल मिर्दुला सिन्ना को पत्र लिखेगी वही M.G.P. का ध्यक्ष ने भी बताया कि हमारी पार्टी ने कांग्रेश पार्टी को इस लोगसवाज चुनाओं में गोवा के दोनों लोगसवाज सीटों पर समाथन देने का नेड़ा लिया है वह इन सभी नेताओं के साथ ही उनकी सामाजवादी नेया मोर्चा पार्टी का कांग्रेश में बिले भी करवाए गया उत्तरप्रटेश कांग्रेश के प्रवक्ता उकारनाज सिंग के मौझूदगी में सामाजिक नया मोर्चा पार्टी के सभी नेताओं को कांग्रेस की सदिस्ता गरहन कराई गई इस दोरान पार्टी के प्रवक्ता उकारनाज सिंग ने बताया कि सामाजिक नया मोर्चा बिगत कई वर्सों से दुवान्चल यहम अवध में सामाजी के जनहित मुद्दो को लेकर लगातार संगर्च जगुपता का भ्यान चला रहा है कांगरेस में सामिल होने के इस मौके पर कांगरेस बिधान मंडल दल के नेता अजयक माललू ने सामाजिक नया मुर्चा पर्टी के नेताओं का पर्टी में स्वागत करते हुए कहा इस मुर्चे के कांगरेस में बिले होने से लोकसवाज चुनावे पर्टी को काफी बल मिलेगा उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी देश, संबिधान और लोकतन को बचाने के लिए जिस मुहिम में जूटी हुई है उसमें कांग्रेस पार्टी को अवस सफलता मिलेगी